चोपड़ा है जो किसने यूटूब चैनल पर मैं हरसाई चोपड़ा आपका हारदिक स्वागत करता हूँ मेरे प्यारे बच्चों कुछ दिन पहले मैंने तमिलनाडू स्टेट के बारे में एक वीडियो बना कर आपको बताया था कि तमिलनाडू गवर्मेंट ने सभी प्राइवेट मेडिकल कोलेज और डिम्ड उनिवर्सिटी को नूटिस जारी किया है कि वो अपने 50% सीट पर गवर्मेंट फीस तै करें यानि कि गवर्मेंट फीस फिक्स करें 50% प्राइवेट सीट्स पर तो इसी के अगेंस्ट जो ये एनेम सी का रूल था उसी के अगेंस्ट तमिलनाडू के प्राइवेट मेडिकल कोलेज और डिम्ड उनिवर्सिटी और पांडिचेरी के जो प्राइवेट मेडिकल कोलेज है उन सबने मिलकर के मदरास हाई कोट में केस फाइल किया है ये केस इस NMC रूल के अगेंस्ट है जो सेक्षन 10 विदिन व्रेक्ट 1 के अंडर आता है जो एक्ट 2019 का एक्ट है जिसमें ये कहा गया है कि प्राइवेट सीट 50% गौर्मेंट फीस फर होंगी तो उसी के अगेंस्ट य अगेंस्ट प्राइवेट कोलेज हैं डिम्ड उन्युर्सिटी है उन्होंने ये केस फाइल किया है मदरास हाई कोट में और इसकी जो घीरिंग है वो 8 अगस्ट 22 को है यानि कि 8 अगस्ट 2022 को इसके बारे में या तो कोई डिसीजन आएगा या फिरे इसकी hearing date आगे postpone होगी तो इसके बारे में जो भी decision रहेगा हम आपको inform करेंगे क्योंकि हर एक situation हम आपको inform कर रहे हैं क्या इसकी 50% seat private की जो है वो government seat पर होगी या नहीं होगी government fees पर इसके बारे में जो भी update रहेगी हम आपको inform करेंगे तो ये तमिलनाडू के बारे में हैं हम पहले भी सोच रहेते कि हो सकता है ये private colleges और dimmed university आगे ये court का रुख करें तो ऐसा ही हुआ है अभी तमिलनाडू में ऐसा हो गया है देखते हैं court का क्या decision रहता है जैसे भी रहेगा हम आपको inform करेंगे मिलेंगे नई update के साथ नई वीडियो में तब तक के लिए जैहिंग